1983 में इंडिया ने वेस्ट इंडिस को हरा दिया घटना सुनिये मज़ा आएगा वेस्ट इंडिस 74 का वल्ड कप जीता 79 का जीता क्लाइव लॉइड की फिलोसफी अलग थी जो केप्टन था वेस्ट इंडिस की उसकी फिलोसफी में आउल राउंडर शब्द नहीं था पांच बल्ले बाज पांच गेंद बाज एक कीपर 11 की टीप बल्ले बाज को गेंद करने नहीं आती थी गेंद बाज को बल्ला पकडने नहीं आता था लेकिन इस फिलोसफी से उसने 20 साल रूल किया क्रिकेट को 74 में जीते 79 में जीते 83 में वर्ट कप का फाइनल चल रहा है और इंडिया स्कूर 183 इंडिया स्कूर 183 माइडिफरेंट्स रिचर्ड आया बैटिंग करने उसते तेरा गेंदे खेली आठ चौकें मारे कपिल शर्मा को मारे रोजर बिन्नी को मारे हिला दिया एक तो तो खतम करो घर जाओ और कपिल देव ने रिचर्ड का कैच पकड़ा मैच पलड़ गया वेस्ट इंडिस 139 पर आलाव वेस्ट इंडिस समझे नहीं आया हुआ कि उन इनको तो ऐसा ही चलगा होगा है कि साला ये दो टके का टीम वेस्ट इंडिस ने रूल किया था जनाब लोग कामते थे मेलकम मार्शल चाला छे फुट का आदमी 90 की स्पीड से गेंद बास था वो सबसे पहला आदमी वो साला कहते हैं कि एंपायर के पीछे से भाग किया था इनकी ऐसी की तैसी सीरिसली बीसी से इने सब्सक्राइब कर लिया बेवकूफों नो आ बैल मुझे मार और रख के मार वेस्ट इंडिस की टीम के मैक्सिमम प्लेयर कभी जो इंडिया आते ही निते कि इनके पास क्या जाके खेलना है बच्चों क्या माले सारे लोग वेस्ट वंडे हुए जनाब पहले वेस्ट इंडे जीता 6-0 वेस्ट इंडिस इनडिया जीता चे इंडिया जीता है डेडेट सब्सक्राइब अब कहानिया खतम नहीं हुई जे टेस्ट मैच भी है साला इसके लिए Bir Rabbid अबिस्व Westminster पूरी इंडियान मीडिय में पेपर में यह चला इंडिया तुक्के से बूरक बढप चीट गया थी तुक्के से जीता उसने तो पेल दिया साला गर में कछ मा दयाacas 3-0 से वंडे हडाया पहला मैच धाई थाड़े तीन दिन में खतम हो गया और मेलकम मार्चल ने बारा विकिट लिए आठ बोल्ड नमारे साले ने उसका गेंडिज नहीं दिखता किसी को दूसरे मैच से पहले कलाकारी हुई मनोवग्यानिक बलाए गये और काउंसलिंग सेशन हुआ सुनील गवासकर सुनील गवासकर का काउंसलिंग सेशन हो रहा है और सुनील गवासकर का काउंसलिंग सेशन में बोल रहा है एक लीडर कि If Malcolm Marshall is the best player, You are the best best man अगर मेलकम मार्शल दुनिया के सबसे खतरनाक ये बाज है तो तुम दुनिया के सबसे खतरनाक बले बाज हो Change your attitude from defense to attack What you are doing को आसकर को ऐसा लगा जैसे जाममत ने हनुमान जी को याद दिला दिया हो शक्तिया Second match फिरोजशा कोटला सटे बाज बोलते हैं तीन दिन में खतम हो जाएगा रहे तो West Indies ने टांस जीता और इंडिया को बैटिंग करने को दिया जाओ मैलकम मार्शल के सामने सुनिल गावासकर मैं आपको बताना चाहूंगा पहले आवर में गावासकर ने मार्शल को चार चौके मारें और लंच तक गावासकर ने 107 किया नोट आउट लंच से पहले गावासकर स्कोर 107 अगेंस्ट वेस्ट इंडिस एक चीज़ बदल गया और मैलकम मार्शल अपनी आटो बाइगराफि में लिखते है कि जब गावासकर ने उस पहले आवर मुझे चार चौके मारें मुझे एक बात समझ में आगया कि इंडिन क्रिकिट यहां से बुदल जाएगी कि जब बदल जाएगरागी कि जब बदल जाएगी